नमस्ते किसान भाईयों खांजेज गोड़ फार्म ये अपने यूट्यूब चनल पर सभी किसान भाईयों का स्वागत है हमें किसी किसान भाई की कमेंड आये थी कि भाई जो भी अलग-अलग तरह की समाइन है कि बॉटल चड़ाते कि बकरियों में तो उसके बारे में जान लाइन का इस्तीमाल होना चाहिए तो छी criticism की सलाइन बॉटल हम लोग फांपर रखने के लिए करते हैं। उसमीं होता है Normal인데शनल इसके बार डियेन इसमें नेक्सट separate होता है और सोडीयन होता है इसमें आर्यल सलाइज, इसमें रिंगल्स, लैक्टेक होता है और चौति और आखी बोले तो जिसमें डेक्स्टोज होता है जो 5% डेक्स्टोज, 10% है 25% के साब से मार्केट में आता है लब्द होता है तो इनके क्या-क्या इस्तिमाल होते हैं यह हम लोग इस वीडियो में दे बड़ी सी जखम हुई है साप करना है जखम को उसमें धोल मिट्टी है कीड़े पड़ गया है तो ऐसी जखम को साप करने के लिए हम लोग गरम पानी का इस्तेमाल करते हैं क्या गरम गरम बोले तो थोड़ा गुंगुना पानी जादा गरम नहीं उसके साथ में अगर आपके के पास गुन-गुना पानी नहीं है तो आप रहाव करने के लिए नॉर्मल समय कीया जाता है इतका इस्तेमाल है दूसरा positives ही हमने क्यों गार्प्रॉंग akkor को थे तो क्या ए तो आपके पास ने इसके डाल के पटला तो थे सिद्सिए माथब इसके जल गहा है जलने के कारण उनके बड़ी से कुछ मात्रा में या हदी मात्रा में खून में से पानी भे गया है अमने देखा होगे कि कोई इंसान जल जाता है जानवर जल जाता तो बड़े बड़े फोड़े आते हैं और उनको पोड़ों तो क्या निकलता है पानी एक कहां से निकलता है तो खून में से बाहर आया होता है इसमें क्या होता है तो शरीर से पान निकल गया जानवरों का ब्लड फ्रेशर डाउन हो जाता है जानवरों के खून की कभी हो जाती है उनको क्योंकि उसमें से पानी जो इसको सीरम बोलते हैं वो कम हो गया तो ऐसे जानवरों में हमनों नॉर्मल सलाई में चड़ाएंगे इसका बेसिक है अब डीनेस में हमने देखा क्या है इसमें डेक्स्ट्रोज है और स्थूडियम है तो यह जो रूटीन बीमार जानवरे वाई दो तीन दिनों से बीमार एक खापी नहीं रहा है उन जानवरों के लिए इनर्जी का काम दवा हम लोग जड़ाएंगे जो कि उसके खाने का मतलब सोर्स बनेगा और उसके साथ में दवा देंगे तो खाना दीनेस सुरू जा रहा है और दवा हम लोग जो देना चाहे हो देंगे तो जानवरों ठीक हो जाएगा अगली सलाई जाते है आरेल इसका इस्तिमान हम बक्रों में बहुत सारे दस्त लग चुके पतली संडास करें बक्री और उस दवरान हम लोग रिंगर्स लैक्टेट की सलाईन उसको चड़ाएंगे या कुछ फ्रैक्चेर हो गया है जखम हो उसमें बहुत सारा खुल बढ़ गया है तो इस कंदिशन में भी हम लोग रिंग है कि जानोर बहुत कुछ खापी तो क्या घानोरो को खीक करने के लिए हम लोग ये हाइज़ से शारे चप्राइंब वाली सलाईं उसको चड़ाएंगा जो ज्यादा बड़े जानुरों में इसका इस्तेमाल होता है हमारे पास बक्री है छोटा जानुरे जो ज्यादा जिनों से बीमार जानुर है इसको उसको उसको चड़ाएंगे जानुर भी उसको उस तरह से इनर्जी ठीक होगा तो ही जानुर ठीक होगा तो हम लोग यह सलाइन उसको चड़ाएंगे अगर जानुर ज्यादा से ज्यादा है तो यह रेगुलर देंगे हम लोग दिन एक बार या सुबह शाम जिस तरह से मदब जिस स्टेज में हम आ जानुर जितना प्रमजोर है उस हिसाब से यह दवाई हम लोग उसको चड़ाएंगे तो यह है अलग-अलग किसम की सलाइन औ और इनके यूज हमने देखे हैं अगर किसी किसान भाई को इसके बारे में और ज्यादा जान करें चाहिए तो हमें कमेंट मिलेगी तशन्यवाद किसान भाई